साथियों नमस्कार, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके चैनल socialbiku पे। काफ़ी महत्वपूर्ण इन्फॉर्मेशन दूंगा। सप्लाई ऑफ इन्फॉर्मेशन अंदर आरटीआई एक्ट 2005 के अंतर्गत जो है कुछ इन्फॉर्मेशन ली गई है। कर्मचारी भविष्य निधि संगठन के श्रम एवं रोजगार मंत्रालय के जरिए राष्ट्रीय डेटा केंद्र से। इसमें आप देख सकते हैं कि आरटीआई एप्लीकेशन के ज़रिए 21 आठ 2020 को रिसीव्ड हुआ है और इसमें जो इन्फॉर्मेशन दी, मतलब 21 आठ 2020 को इन्फॉर्मेशन मांगी गई थी और जो उसमें इंफॉर्मेशन था उसमें मांगा गया गया था कि EPS 95 pensioners के नंबर कितने हैं। यहाँ पर आप समझें, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये इन्फॉर्मेशन मांगा गया था कि कितने हैं, year wise number of the member of pensioners EPS 95 expire during the following period. मतलब 2017, 18, 19, 20 में कितने एक्सपायर हुए हैं, ये पेंशनर्स के नंबर मांगे गए थे आरटीआई के तहत, इसमें आया हुआ है। और ये काफ़ी महत्वपूर्ण इन्फॉर्मेशन होता है क्योंकि हर साल का आपको डाटा मिल जाएगा कितने लोग छोड़ चुके हैं EPS 95 pensioners scheme को, क्यों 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 वो अब नहीं रहे। जैसे आप देख सकते हैं 2017-18 में करीब बासठ हज़ार छः सौ चौवालीस लोग, 18-19 में करीब उनसठ हज़ार तिरालीस लोग, उसी प्रकार 19-20 में करीब उनतालीस हज़ार चार सौ तैंतीस लोग और 2020 से अब तक करीब 2833 लोग नहीं हैं जिन्होंने EPS 95 pensioners scheme के अंदर थे, जो कि अब, अ, इस ड्यूरेशन में नहीं रहे। यहाँ पर ये काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाता है क्योंकि यहाँ पर जो इन्फॉर्मेशन है ये आरटीआई के तहत जो है ईपीएफओ के ज़रिए प्राप्त हुआ है। और आप देख सकते हैं किस तरह से EPS 95 pensioners की संख्या, पेंशनर्स के जो, जो लोग जुड़े हुए हैं इस स्कीम से, उनकी संख्या साल दर साल घटती जा रही है। मैं समझता हूँ इन्फॉर्मेशन काफ़ी जानकारी काफ़ी महत्वपूर्ण था आप सभी के लिए। अपने राय कमेंट में ज़रूर दीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर भी करिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का।